यह वीडियो UPSC Series का पार्ट 46 है, जिसमें आपको बताने वाला हूं कि आपको एथिक्स के किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है, क्या सिलेबस है, क्या स्ट्रेटजी आपको रखनी है, क्या बुक लिस्ट रखनी है, क्या क्या चीज़ आपको करनी चाहिए, क्या क्या चीज़ नहीं करनी चाहिए, सारी चीज़ आपको इसमें मिल जाएगी। सिलेबस के साथ में क्या मार्क्स वेटेज है, कितना इंपॉर्टेंस भूमिका निभाता है ये, मतलब क्या इसका रोल है UPSC में, ये सारी चीज़ मिल जाएंगी। लेकिन उससे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताता रहूँ। अगर आपने जीएस को किस तरीके से प्रिपेयर करना है, GS1 को, उसके लिए UPSC series part 35, GS2 को किस तरीके से प्रिपेयर करना है उसके लिए UPSC series part 40, और GS3 को किस तरीके से प्रिपेयर करना है उसके लिए UPSC series part 45 मैं बना चुका हूँ। यह UPSC series part 46 जिसमें GS4 को आपके लिए एक्सप्लेन करने वाला हूँ। एक एक करके इस वीडियो के परतें खोलते हैं। ये वीडियो थोड़ी लॉन्ग होने वाली है क्योंकि मैं कम पार्ट्स में आपको सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना। काफ़ी ज़्यादा मेहनत, एफर्ट और हार्डवर्क के बाद में आपको टाइम लगाने के बाद में आपको सारी वीडियो प्रोवाइड करते हैं, तो प्लीज़ वीडियो के थोड़ी रेस्पेक्ट किया करें, बिना स्किप किए शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखा करें।
वीडियो शुरू करने से पहले आपको दो चीज़ बताना चाहता हूँ। पहला कि इस वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा रिसर्च, काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस करना पड़ा है, ठीक है, और पूरे यूट्यूब पर ये सबसे बढ़िया वीडियो में से एक है, इसलिए वीडियो को थोड़ा ठीक से देखना। दूसरी चीज़, जो सारी चीज़ आपको बताऊँ उनको कॉपी और पेन लेके लिखते रहना, ईयरफोन लगा लीजिए, कॉपी पेन ले लीजिए, सारी चीज़ लिखते रहना। अगर आप लिखेंगे नहीं तो उन सारी चीज़ों को आप भूल जाएंगे। ये वो पेपर है जहाँ पे आपकी स्ट्रेटजी से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है आपकी प्रिपरेशन से, क्योंकि आपको इसमें स्मार्ट स्टडी करनी है। तो आपको बता दूं इस वीडियो में आप 7 चीज़ जानेंगे। पहला, एथिक्स के पेपर का इंपॉर्टेंस क्या है, इसका सिलेबस क्या है, बुक लिस्ट क्या है, कौन कौन से और अदर सोर्सेस में यूज करेंगे, स्ट्रेटजी क्या रखनी है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कुछ, आंसर राइटिंग कैसे करनी है, क्योंकि इसकी आंसर राइटिंग डिफरेंट होती है जो आपके जीएस के पेपर अदर होते हैं उनकी तुलना में, और केस स्टडी के बारे में। तो बात करते हैं एथिक्स के पेपर की क्वालिटी या स्पेशलिटी या इसके इंपॉर्टेंस के बारे में। ये पेपर UPSC की जान होती है। इस पेपर के बदौलत ही आपकी रैंक काफ़ी ज़्यादा हाई हो सकती है और काफ़ी ज़्यादा लो भी हो सकती है। तो इसके 5 इंपॉर्टेंस हैं, 5 इसकी क्वालिटी है। तो सबसे पहले के बारे में बात करते हैं कि इसके जो मार्क्स होते हैं या तो वेरी लो होते हैं या वेरी हाई होते हैं, बीच के मार्क्स बहुत ही कम होते हैं। यही आपके रैंक को बूस्ट करने में हेल्प करता है। पहला पॉइंट ये है। दूसरा पॉइंट, अगर आपका GS 1 2 3 week रह जाता है तो आप इसको स्ट्रॉन्ग बना के उसकी खाने की पूर्ति कर सकते हैं, यानी it will complete all the marks weightage of other GS paper of UPSC mains. Third point का बात करते हैं, ये वो पेपर है जिसमें आपको कम सीखना है, कम पढ़ना है और आप ज़्यादा कर सकते हैं। Do more less learn, यानी कम पढ़ो और ज़्यादा करो। वो कैसे कर पाएंगे आप? स्मार्ट स्टडी आपको यूज करनी पड़ेगी, आपको इसके लिए स्मार्ट स्टडी करनी पड़ेगी। कम टाइम में आप ज़्यादा गेन कर सकते हैं, एफर्टलेस, यानी आपको कम मेहनत करनी है और आप ज़्यादा गेन कर पाएंगे। यानी आपको इसमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है, लेकिन कम पढ़ के आप ज़्यादा गेन कर पाएंगे। इस चीज़ को समझना, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ इसकी स्ट्रेटजी इसकी प्रिपरेशन से काफ़ी ज़्यादा मतलब ग्रेटर देन है, काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। तो मैं 3 पॉइंट्स बताऊँ, तीनों क्लियर हो गए। मार्क्स, GS 1 2 3 के कंपेरिजन, एंड इसमें आपको कम पढ़ना है और ज़्यादा सीखना है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके लिए इस पेपर को रखा गया है, वो है आपका माइंड टेस्ट, यानी ये पेपर वो है जो आपके कुछ सारी चीज़ें चेक करता है। पहला ये जो पॉइंट्स है ना, मैं अपनी तरफ से बना रहा हूँ, ये मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च एनालिसिस किया कि आखिर इस पेपर की आखिर डिमांड क्या रहती है, इसलिए ये आपको कहीं लिखा नहीं मिलेगा। तो देखिए ये पेपर जो है आपकी साइकोलॉजी का टेस्ट करता है, आपकी साइकोलॉजी है कैसी, आपके क्रिएटिविटी का लेवल क्या है, आपकी एनालिटिकल स्किल कैसा है, अंडरस्टैंडिंग लेवल कैसा है, आपके थॉट्स क्या हैं, आपका आइडियाज़ क्या है, आपका सोचने का तरीका क्या है। ये पेपर इन सारी चीज़ों पर विचार करता है। जो फिफ्थ जो पॉइंट है वो है इसका ये प्लस पॉइंट है, फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ थॉट्स। आपका मतलब जो भी सोचने विचारने का तरीका है, आप उसमें कितने फ्लेक्चुअल हो सकते हैं, आप किधर भी जा सकते हैं। आपको अगर पॉजिटिव में जाना है तो पॉजिटिव में जा सकते हैं, नेगेटिव में जाना है नेगेटिव में जा सकते हैं, लेकिन एक स्टैंडर्ड में जाना चाहिए। यानी आपके जो एक्सप्रेशन होते हैं, बहुत सारे पेपर ऐसे होते हैं GS 1 2 3 जिनमें आपका एक्सप्रेशन के व्यक्ति मतलब व्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं होती है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं होता है, आप अपने आइडिया को प्रस्तुत नहीं कर सकते, लेकिन इसमें कर सकते हैं, आपको पूरी पूरी आज़ादी है।
तो बात करते हैं एथिक्स के सिलेबस के बारे में। तो देखिए एथिक्स का जो पूरा पेपर है, यानी कि जो GS4 है, उसका पूरा सिलेबस मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। जिस तरीके से मैं डिवाइड करके सिलेबस को पढ़ता हूँ, उसको पूरा डिकोड कर देता हूँ, उसको पार्ट बाय पार्ट में तोड़ देता हूँ, उसी तरीके से आपको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। 4 का part 1, part 2, part 3 and part 4, part 5। Part 1 में आपको दिख रहा होगा बेसिक्स, थिंकर्स, ये सारी चीज़, सराउंडिंग, जॉब्स, ऑफिसर, तो ये सारी चीज़ें ऐसे अब मैं पहले ही बता दूँ आपको, ज़्यादा टाइम लेना नहीं चाहता हूँ। GS4 का जो पार्ट 1 है, बेसिक्स, थिंकर एंड EQ, इसमें 3 पार्ट्स हैं, आप इनके टॉपिक्स को देख लीजिए। अदरवाइज आपको इसकी फुल डिटेल चाहिए, जैसे आपको क्लियर नहीं दिख रहा हो तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, वहाँ पर मैं फुल HD में इन सब के पिक्स डाल दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो कर लेना, उसमें भी डाल दूंगा। दूसरी चीज़, ये सराउंडिंग में टॉपिक्स हैं, कुछ सराउंडिंग में family, society, social influence, attitude ये आ जाता है। एंड आपका जॉब एंड ऑफिस में वैल्यू एंड एथिक्स भी इंक्लूड रहता है, तो इसमें ये सारी आ जाते हैं, सरकारी जॉब वैल्यू है ना, work culture, compensation for other while on jobs, तो ये सारी चीज़ें ये आपका एथिक्स के पेपर में ही आता है। जैसे आप वर्क एंड कल्चर में आ जाता है आपका सेक्सुअल हरासमेंट आ जाता है, वर्क एंड वर्क डेडलाइंस आ जाता है, चलता है माइंडसेट आ जाता है, एंड प्रेशर फ्रॉम अबव। तो ये सारी चीज़ें भी आपको समझनी पड़ेगी, क्योंकि ये एथिक्स का पेपर होता है ना, ये आपको एक इंसान बनाता है, आपके अंदर मानवता पैदा करता है। अब आपको बताऊँ GS4 का जो पार्ट 4 है, public organisation, values and ethics. मैं चाहता नहीं हूँ कि आपका इन सारी चीज़ों में टाइम वेस्ट कराऊँ या टाइम लगाऊँ, लेकिन ये बताना आपको बहुत ज़रूरी है। तो ये GS4 का जो पार्ट 4 है, public organisation and values and ethics, इसमें आपके 2, 4, 6, 1, 7 पार्ट हैं। आप इन 7 पार्ट्स को आराम से पढ़ सकते हैं, आपको क्लियर कट इन्फॉर्मेशन हो जाएगी। मैंने जैसे बताया आपको इंस्टाग्राम या टेलीग्राम फॉलो कर लेना, दोनों जगह आपको वहाँ पर HD में पिक्स पड़ जाएंगे। फिफ्थ में आपका प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन होता है,
है ना, वहाँ पे भी आपके उससे रिलेटेड सारी चीज़ें आती हैं। आप देख सकते हैं जो हाईलाइटेड पार्ट है ना, वो पार्ट है जो आपका जो सिलेबस में UPSC में दिया जाता है, लेकिन मैंने उसको भी डिकोड करके यहाँ पे लिखा है। एंड जो केस स्टडी वगैरह उनको भी मैंने हाईलाइट किया है, तो आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लेना कि मैंने किस लेवल को उनको डिकोड किया होगा।
बुक लिस्ट या रिसोर्सेस। सबसे पहले बात करते हैं इंग्लिश वाले एस्पिरेंट के लिए। तो देखिए इंग्लिश वाले एस्पिरेंट के लिए देखिए अभी तक सबसे ज़्यादा पढ़ते आए थे लेक्सिकॉन के बुक, जो कि बोली जाती है एथिक्स के लिए है। तो इसको UPSC के एस्पिरेंट पढ़ते आए हैं क्योंकि उनको ये इसमें थोड़ा अच्छा लगा। लेकिन आपको एक बहुत बेहतरीन बुक के बारे में बताता हूँ, वो है आपका decode ethics. ये बुक का नाम है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। ये काफ़ी शानदार बुक है, 2-3 दिन पहले ही मैंने आप अपने लिए मंगाया हूँ इसको। ये वो बुक है जिसको 20 से 20 ias IPS officer ने खुद मिलकर बनाया है UPSC एस्पेक्ट को लेकर। ये वाली बुक UPSC एस्पिरेंट UPSC में आपकी हेल्प करती है, लेकिन ये UPSC के लिए बनी है। UPSC के ias IPS जो IRS हैं, जितने मतलब UPSC के ऑफिसर्स हैं, उन्होंने इस बुक को खुद मिलकर बनाया है, क्योंकि एथिक्स एक वो पेपर है जो आपको मानवता सिखाता है। जो थर्ड बुक है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस रहती है वो आपका जी सुभा राव, ठीक है। जो अब ये तो 3 तो मैंने बुक बता दी आपको, आपको इन 3 में से कोई एक यूज करनी है। मैं आपको बस ये बोलूँगा आपको ये वाले यूज करनी है, इसको यूज करें। अब आपको बताता हूँ इसके साथ में अगर आप नोट्स पढ़ना चाहते हैं, आप बोल रहे हैं मुझे बुक नहीं पढ़नी, नोट्स पढ़ के काम चला लूँगा, तो आपके पास इग्नू का मटेरियल होता है, ठीक है, साइट से डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट निकलवा के उसको पढ़ सकते हैं। मैं नोट्स के बारे में बात करता हूँ, थ्री मैंने आपको बुक्स बता दी, 3 आपको नोट्स बता रहा हूँ। ऐसा नहीं हो कि आपके पास कुछ नहीं है तो आप पढ़ नहीं पा रहे हैं। फोर्थ लुकमैन मटेरियल है, एथिक्स के लिए होता है, लुकमैन का काफ़ी अच्छा है। और जो सिक्स्थ है वो है आपका वाजीराम का नोट्स, उसके साथ में आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ करनी पड़ेंगी जो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। तो आपको मैंने 6 रिसोर्सेज बताए हैं, पहले 3 आपको बुक्स, लास्ट के 3 और एक यानी कि नोट्स। आप इसमें से भी कोई एक यूज कर सकते हैं, वरना मैं ये बोलूँगा कि ये बुक आपके लिए decode ethics एनफ है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये मैंने 3 बुक्स 3 नोट्स बता दिए। अब आपको बताता हूँ 7, 8 और 9। 7th में अब ये कुछ ऑनलाइन सोर्सेस हैं, ये जो हैं ये 7th 8th 9th 10th ये आपको ऑनलाइन सोर्सेस हैं। इन ऑनलाइन सोर्सेज में पहला है आपको वेबसाइट में बता रहा हूँ जिसका नाम है BBC ethics. ये जो वेबसाइट है ये आपको बताएगी कि आखिर एथिक्स का पेपर है क्या, इसके टाइप्स क्या हैं, कंसेप्ट्स क्या हैं, यानी आपको हेल्प करेगी कुल मिला के ये। दूसरा हार्वर्ड्स की आपके यूट्यूब पे वीडियोस मिल जाएंगे। यूट्यूब पे आपको जस्टिस नाम से एक प्लेलिस्ट है, उसकी वीडियोस मिल जाएंगी। जस्टिस नाम की जो प्लेलिस्ट है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। इसमें आपके 7 से 8 वीडियो रहेंगे, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगी। ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा टाइम लगेगा उसमें। 9th जो पॉइंट है वो आपका थिंकर्स क्वेट्स, यानी जो आपके मतलब विचारक होते हैं उनके जो क्वेट्स हैं, उनको, उनके थॉट्स हैं, उनके बायोग्राफी, उनको आपको पढ़ना है। आगे वीडियो में बताऊंगा कौन कौन सी बायोग्राफी आप पढ़ सकते हैं जो हेल्प देंगे आपको। जो 10th है एक यूट्यूब चैनल है जिसको आप यूज कर सकते हैं या उसको देख सकते हैं, इसका नाम है स्कूल ऑफ लाइफ, यानी ज़िंदगी की पाठशाला या ज़िंदगी का स्कूल, स्कूल ऑफ लाइफ नाम है। अब इन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपको अपने सोर्सेज को लिमिटेड रखना है।
तो लिमिटेड रखने के लिए मैं आपको बता दिया हूँ, आप इनमें से decode ethics वाली बुक मंगा लीजिए, बाकी का ये सब मटेरियल तब काम कर, देखिए ये जो चौथा पांचवा छठवां, ये फोर्थ फिफ्थ सिक्स पॉइंट जो है, ये केवल तब काम करता था जब आप लेक्सिकॉन की बुक पढ़ते थे कॉम्प्लीमेंट्री के लिए। लेकिन अब मैं आपको सेकंड जो पॉइंट बता दिया decode ethics, ये आपके सारे खाने की पूर्ति कर देगी। अब आपको इसके साथ में गवर्नेंस के लिए कुछ एडिशनल पढ़ना पड़ेगा। जीएस के पेपर में ही गवर्नेंस भी आता है, जिसके लिए आपको कुछ एडिशनल पढ़ना है। ये आपको ये 10 जो पॉइंट्स हैं इनके सबके साथ में पढ़ना, आप कुछ भी एक यूज कर सकते हैं। सेकंड ARC की रिपोर्ट आती है, सेकंड ARC की फोर्थ रिपोर्ट और सेकंड ARC की 12th report, ये दो रिपोर्ट पढ़ लीजिए। वैसे तो कई सारी रिपोर्ट हैं, लेकिन मैंने आपको इफेक्टिव वे में स्मार्ट स्टडी के लिए आपको बता रहा हूँ कि आप कम पढ़ के ज़्यादा आउटपुट कैसे ले सकते हैं। यही मेरी स्मार्ट स्टडी टिप है गवर्नेंस के लिए। सेकंड ARC की फोर्थ एंड 12th report. मैं फिर से कह रहा हूँ, आपको अपने रिसोर्सेज को लिमिटेड रखना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। अब बात करते हैं हिंदी मीडियम वाले एस्पिरेंट क्या क्या रिसोर्सेज यूज कर सकते हैं। तो पहला आपका नीति शास्त्र को आपका एथिक्स का नोट्स आता है हिंदी मीडियम में। दूसरा आपका सत्यानी सत्र, थर्ड आपका अरिहंत की बुक आती है एथिक्स के लिए, ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी आपके लिए। ये बुक केवल आपको केवल एक आइडिया देगी, है ना। इस बुक को केवल ओनली फॉर आइडिया पढ़ना, पूरा मत पढ़ना कि आपने स्टार्टिंग के पेज से पढ़ा एंड तक पढ़ते गए। ये बुक केवल आपको बेनिफिट दे सकती है। ये मैं आपको 5 रिसोर्सेज बता रहा हूँ हिंदी के लिए, उनमें से आप कोई भी दो यूज कर लीजिए, है ना। जो ऑनलाइन जो वाला सिस्टम है जो मैं आपको बताया हूँ वो तो आपको यूज करना ही करना है, कोड्स भी यूज करने ही करने हैं। इनमें से कोई एक चीज़ यूज कर लीजिए, एक चीज़ इसको इस्तेमाल कर लीजिए, और ये तो आपको करना ही करना है। मैं उम्मीद करता हूँ हिंदी मीडियम वाले एस्पिरेंट को भी अब दिक्कत नहीं होगी, उनके लिहाज से भी मैं सोच के आपको बता दे रहा हूँ। अब आपको बता दूँ कौन कौन सी बायोग्राफी आपको पढ़नी है। आप स्वामी विवेकानंद के पढ़ लीजिए, APJ Abdul Kalam, Mahatma Gandhi, Martin Luther King, doctor BR Ambedkar, क्योंकि इन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया था, है ना। और जो हमारा छोटा समाज था, जिसको मतलब छोटा समझा जाता था, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा उद्धार किया है। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात तो यही है कि हमारे देश के लिए जो किताब चलती है, संविधान की किताब, वो उन्हीं की देन है। अब बात करते हैं स्ट्रेटजी फॉर एथिक्स। अभी तक आपको दो पॉइंट बताएं, पहला इंपॉर्टेंस क्या, दूसरा बुक लिस्ट क्या है। अब बताता हूँ उसके आखिर आपकी स्ट्रेटजी क्या रखनी है, क्या आपको स्ट्रेटजी रखनी चाहिए। पहला, अपने कंटेंट को आपको फिक्स रखना है, लिमिटेड रखना है। फिक्स तो रख लिया, लेकिन ये नहीं पता उसमें लिमिट कितनी रखनी है, तो आपको अपने कंटेंट को फिक्स और लिमिटेड रखना है विद टाइम। आपको अपना टाइम भी फिक्स करना पड़ेगा कि कितने टाइम में मैं क्या पढ़ूंगा। दूसरी चीज़, आप world history, modern history and Mahabharat को आप इसमें एज ए एग्जाम्पल यूज करेंगे। इस चीज़ को याद रखना, आप इसमें यूज करेंगे पुराने जो हमारी चीज़ें निकल के गई हैं, world history, modern history, Mahabharat.
तीसरी चीज़, आपको इसमें करंट अफेयर को इस्तेमाल करना पड़ेगा। करंट अफेयर का जो टॉपिक है, जो वायरल टॉपिक्स हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, उनको आप इसमें इस्तेमाल करेंगे। ये जो स्ट्रेटजी बता रहा हूँ ये आपके उस पेपर के लिए, मतलब पेपर को जब आप अटेम्प्ट करेंगे उसके लिए हैं। आप इस चीज़ को थोड़ा ध्यान देना। ये तो वो है आपके पढ़ने के लिए, ये पेपर में ये भी आपके पढ़ने के लिए, ये भी स्ट्रेटजी आपको पढ़ने के लिए, ये भी पढ़ने के लिए, लेकिन इस स्ट्रेटजी को आप दोनों जगह यूज कर सकते हैं, पढ़ें कैसे और पेपर में क्या डिलीवर करना है। जो फोर्थ जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ये आपका 80-20 प्रिंसिपल या 80-20 रूल इसमें लगाएंगे। 80% आपको एप्लीकेशंस इसमें यूज करने हैं, एप्लीकेशंस एग्जांपल्स, जो आपके एग्जांपल्स वगैरह आएंगे वो सारी चीज़ आपको इसमें इस्तेमाल करनी है। एंड 20% आपको इसमें थ्योरी यूज़ करनी है। थ्योरी में आपके वही डेफिनेशंस वगैरह, जो भी कोटेशंस वगैरह होती हैं, सारी की सारी चीज़ें वो इस्तेमाल करनी है। 80-20 प्रिंसिपल ये काफ़ी ज़्यादा लगाना जरूरी है। बहुत सारे एस्पिरेंट होते हैं थ्योरी ज़्यादा लिखेंगे, एप्लीकेशन कम लिखेंगे, मार्क्स कम आएंगे। इस चीज़ को कम लिखो, इसको ज़्यादा लिखो। अब आपको मेमोराइज करनी है और समझनी है जो बेसिक डेफिनेशंस होती हैं एथिक्स की, यानी जो एथिक्स की बेसिक डेफिनेशंस होती हैं उनको आपको मेमोराइज करना और समझना। आप बोलेंगे कौन कौन सी, कहाँ से डेफिनेशन कहाँ से पढ़ें, तो जो decode ethics है ना इसमें आपको सब मिल जाएगा। जो सिक्स्थ है वो आपका आपको फ्रेम करना है एनालिटिकली, और जो आपकी हाई मोरालिटी है इस चीज़ को ध्यान रखना है, यानी आपका जो पेपर है वो एनालिटिकल फ्रेमिंग के साथ में रहे, और दूसरा मोरालिटी रहे उसमें हाई रहे। ऐसा ना हो कि आप मोरालिटी को ध्यान में नहीं रख रहे हैं, क्योंकि ये आपका पेपर आपको मानव ही बनाएगा, मानवता के लिए ये तो आपको मोरालिटी ध्यान रखनी है। सेवेंथ, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पढ़ने हैं, समझने हैं, याद करने हैं, उनके जो कीवर्ड्स हैं है ना, वही आपको पेपर को क्रैक कराएंगे। जो ये ही आपका की ऑफ क्रैक है, यानी की ऑफ क्रैक का मीन क्या है, यहाँ पर मैं शॉर्ट में लिखा हूँ, यानी एथिक्स के पेपर को क्लियर करने के लिए आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपके पास होने चाहिए। आपके मटेरियल में अगर मैं बुक लिस्ट में रिसोर्सेज में जोड़ना चाहूँ तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और ऐड करने हैं। इस चीज़ को आप समझ गए होंगे, आप इनको प्रिंट आउट को निकाल लेना और समझना आखिर है क्या। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, ये पॉइंट आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी हैं, यही आपको स्मार्ट स्टडी सिखाएंगे। तो पहली चीज़, ये पेपर की आपकी जो 5 क्वालिटीज़ हैं जो मैंने आपको स्टार्टिंग बताई थी, क्वालिटी समझो या इंपॉर्टेंस समझो, जो स्टार्टिंग बताई थी उनको आप अपने दिमाग में हमेशा रखेंगे, ठीक है। दूसरा, development of real value of ethics, ये वो पेपर है जो रियल वैल्यू को डेवलप करता है। कहाँ? आपके अंदर, आप में ये रियल वैल्यू डेवलप करता है ये वाला पेपर। थर्ड जो चीज़ है वो है this paper will make you. ये जो सारी चीज़ें ना, ये मैं खुद से एनालिसिस करके आपको सारी बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि कहीं पे आपको लिखा मिल जाएगा। ये जो स्ट्रेटजी है मैंने बहुत मेहनत के साथ में बनाई है, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ये मेरी आपसे गुजारिश है।
ये पेपर आपको बताएगा कि एक ह्यूमन होता क्या है, ये समय आपको सिखाएगा कि एक रियल ह्यूमन की क्वालिटीज़ क्या होनी चाहिए, कैसा वो होना चाहिए। दूसरा, ये पेपर आपको इंटरव्यू में हेल्प करेगा। इंटरव्यू में जो आपका mindset, thought process, thinking, psychology, attitude रहना चाहिए, वो ये सिखाता है। पॉजिटिव एटीट्यूड सिखाता है, आपके अंदर कामनेस पैदा करता है। कामनेस की स्पेलिंग या तो देख लेना, या मुझे ऐसा लग रहा है थोड़ी गलत है, क्योंकि जब इतनी सारी स्पेलिंग को सारा कुछ लिखते हैं ना तो स्पेलिंग गलत होने के चांसेस हो जाते हैं, तो उस चीज़ को आप थोड़ा समझ लेना। तो मैं बता रहा था कि ये आपको पॉजिटिव एटीट्यूड सिखाता है और आपके अंदर कामनेस सिखाता है। थर्ड, एक आपका परफेक्ट माइंडसेट ये डेवलप करता है ये पेपर। और फोर्थ, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग देता है किस चीज़ के लिए, आपकी लाइफ के लिए, यानी क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, एक ह्यूमन में क्या क्या होना चाहिए, वो सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आप सारी चीज़ को लिखते जा रहे होंगे। और जो पॉइंट है वो आपका ऑनेस्ट टू your opinion. जब आप इस पेपर को लिखेंगे तो आपका जो ओपिनियन रहे वो आपका कंफ्यूजन ना रहे। आप एक तरफ तो बोलें कि मैं ये भी करता हूँ, एक तरफ बोलें कि ये भी सही है, तो वो सारी चीज़ें ना रहें। अपने ओपिनियन के लिए ऑनेस्ट रहें, जैसा आप करते हैं वैसा करें, लेकिन एक सही पर्सपेक्टिव को आपको प्रेजेंट करना है, अपने आप को गलत भी नहीं दिखाना, अपने आप को बहुत ज़्यादा महान भी नहीं दिखाना, ठीक है। फिफ्थ जो चीज़ है वो आपको एग्जाम्पल्स हैं, आपको मैं ऊपर बताया करंट अफेयर को जो करना है, यानी करंट अफेयर से रिलेटेड करके करने हैं, सोशल इश्यूज जो भी क्रिएट होते हैं उनसे रिलेट करके आपको करने हैं। और जो आपकी प्रोफेशनल लाइफ है, जो आपकी प्रोफेशनल लाइफ है जो भी आपको इम्पैक्ट करते हैं, क्योंकि ये पेपर आपके प्रोफेशनल लाइफ से भी रिलेटेड रहता है, इस चीज़ को आप समझना, तो उसके एग्जाम्पल्स भी आप इसमें दे सकते हैं। सिक्स जो पॉइंट है वो आपका टाइप्स या डायमेंशन ऑफ एथिक्स, यानी जो आपका एथिक्स का पेपर होता है उसकी कितनी टाइप्स हो सकते हैं या डायमेंशंस, या मतलब कितनी हिस्से में ये फैल सकता है, कितना इसके लिमिटेशंस हो सकती हैं। तो पहला आपकी पर्सनल लाइफ है ना, दूसरा public sphere, third international ethics, fourth biological या bio ethics, fifth cyber ethics, sixth आपका मतलब ये काउंटिंग कर लेना, media ethics, environmental ethics, social ethics, professional ethics. ये सारे आपके एथिक्स की डायमेंशन होती हैं और आपका जो मतलब क्वेश्चंस आएंगे इन्हीं से रिलेटेड पूछे जाते हैं। इस चीज़ को याद रखना, जो आपके क्वेश्चंस बनाए जाते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जब आप एनालाइज करेंगे तो आप समझेंगे जो मैंने आपको ये डायमेंशंस बताई हैं, जो आपको टाइप्स बताए हैं, यही आपको इसी से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। सेवन जो चीज़ है वो आपका सिलेबस को आपको एकदम याद कर लेना है, एकदम रट लेना है इसका जो सिलेबस है, और प्रीवियस क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करना है ताकि ये आपको क्लियर कट इन्फॉर्मेशन देंगे। सिलेबस के कीवर्ड्स जो हैं आपको आंसर राइटिंग AW यानी आंसर राइटिंग में हेल्प करेंगे, इस चीज़ को ध्यान रखना, तो उसके कीवर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं। और लिमिट ऑफ आस्किंग क्वेश्चन, ये आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर बताएगा कि आपके जो यानी सिलेबस और प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आपका ये बताता है कि किस क्वेश्चन की कितनी लिमिट है, कहाँ से किस हिसाब से कैसा कब कहाँ पर क्यों पूछा जाएगा। इस चीज़ को आप समझ गए होंगे, इसलिए मैं आपको हर पेपर में बताता हूँ सिलेबस और प्रीवियस पेपर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर इस पेपर के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यानी जो जीएस पेपर 1 2 3 के लिए इंपॉर्टेंट है उससे कहीं ज़्यादा इसके लिए इंपॉर्टेंट है।
अब आपको बताता हूँ आखिर इस पेपर के लिए आंसर राइटिंग किस तरीके से रखनी है, क्योंकि ये आप समझ गए होंगे अभी तक, मैं आपको स्टार्टिंग में बता दिया था, शायद नहीं बताया हूँ तो अभी समझ लीजिए। इसके जो आंसर राइटिंग है जो आपके GS 1 2 3 होती है उससे डिफरेंट होती है। अगर आपने मेरे चैनल के ये नहीं देखा कि आंसर राइटिंग किस तरीके से करना है तो UPSC Series पार्ट 29 और 30 को देख लेना। यूट्यूब पर सर्च करना UPSC Series पार्ट 29 KGM, इतना सर्च कर लेना, उसमें या UPSC Series पार्ट 29 KGM या पार्ट 30 कुछ भी सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। 20 पॉइंट्स बताएं जिसमें आप आंसर राइटिंग अच्छे से कर सकते हैं। अब आपको बताता हूँ इसकी आंसर राइटिंग करने के लिए आपको कौन कौन से पॉइंट्स यूज करने हैं। पहला, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन। दो तरह के आपके क्वेश्चन आते हैं, पहला थ्योरी, दूसरा केस स्टडी। ठीक है, तो जो थ्योरी वाला पोर्शन होता है 120 से 130 मार्क्स का होता है, 7 मिनट में क्वेश्चन का आंसर देना, 150 वर्ड आपको यूज करने हैं, 10 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं। केस स्टडी वाले में वही सेम सीन है मार्क्स वाला, तो 120 से 130 मार्क्स का 14 मिनट्स आपको मिल जाते हैं, इसके कंपेरिजन में लगभग डबल। 250 से 300 वर्ड आपको लिखने हैं, इसके कंपेरिजन में लगभग डबल, और 20 से 25 मार्क्स का ये क्वेश्चन होता है, इसके कंपेरिजन में लगभग डबल। केस स्टडी आप समझ गए होंगे कितना इंपॉर्टेंस रखती है। सेकंड जो चीज़ है, जब आप आंसर लिखेंगे है ना, उस आंसर में आप जानते हैं आपको इंट्रो देना, बॉडी देनी है, कंक्लूजन देना है। ठीक है, तो आपको इंट्रो ये आंसर राइटिंग इस्तेमाल जब आप करने जा रहे हैं, यानी आंसर राइटिंग जब आप लिखने जा रहे हो तो ये चीज़ें आपको इस्तेमाल करनी है। पहला, इंट्रोडक्शन में आपको क्या यूज करना है, जो आपका थिंकर्स का नेम है उसको वहाँ से स्टार्ट करना है, आपको जो उनके कोटेशंस होती हैं, कोट्स जो होते हैं उनको वहाँ से स्टार्ट करना है, या डेफिनेशन या डेटा, इन चारों चीज़ में से आप कुछ भी लगा कर इंट्रोडक्शन को स्टार्ट कर सकते हैं। बॉडी में आपको फ्लो चार्ट या डायग्राम्स ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने हैं। डायग्राम आप अगर फ्लो चार्ट बना सकते हो तो अच्छी बात है, अदरवाइज डायग्राम या फ्लो चार्ट आप एक तरह से एक ही चीज़ समझ सकते हैं, क्योंकि डायग्राम इसमें बायोलॉजी वाले थोड़ा ना रहते हैं, तो आप इस चीज़ को समझ गए होंगे कि ये आपको इस्तेमाल करने हैं बॉडी में। कैसे करेंगे आगे बताऊंगा। कंक्लूजन में इसके लिए जो बॉडी के लिए तो आगे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा ही करूंगा। अभी कंक्लूजन के बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि पहले इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन खत्म कर ले रहे हैं। कंक्लूजन में आपको कोई भी नई चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है, वो सारी चीज़ें जो आपने आंसर से रिलेटेड हैं वही सारी चीज़ इस्तेमाल करनी है जो आप पहले पूरे आंसर में एक्सप्लेन करते हुए आए हैं। अगर मैं कम शब्दों में ख़त्म करूं तो ये कहना चाहता हूं कि आपको उसकी समरी बनानी है, ठीक है, पूरे आंसर की समरी बनानी है कंक्लूजन में, कुछ नया इस्तेमाल नहीं करना है। जो थर्ड जो चीज़ है वो है एग्जाम्पल्स, यानी एग्जाम्पल्स जो आप अब पूरी बात करेंगे इंट्रोडक्शन और ये इंट्रोडक्शन एंड कंक्लूजन तो आपको पता पड़ गया, अब बात करेंगे पूरी बॉडी के बारे में, बॉडी आपको किस तरीके से करनी है। तो एग्जाम्पल्स आपको इसमें जो एग्जाम्पल्स हैं अपने फ्रेंड या फैमिली वाले नहीं रखने हैं कि मेरा फ्रेंड ऐसा है, मेरी फैमिली ऐसी है, मेरा ये वो सब कुछ नहीं।
आपको इसमें एग्जाम्पल्स रखने हैं जो लाइफ से रिलेटेड रहते हैं, आपके पर्सपेक्टिव को आपको सोच के रखना है। आप बोलेंगे सर लाइफ में तो फैमिली और फ्रेंड आते हैं, लेकिन लाइफ के कुछ इंसिडेंट ऐसे होते हैं ना जो मतलब एग्जाम्पल देने लायक रहते हैं, हर कुछ तो नहीं रहता ना, तो आपको वो वाले एग्जाम्पल यूज कर सकते हैं। हॉबी वाले एग्जाम्पल यूज कर सकते हैं, सोसाइटी वाले कर सकते हैं, वुमेन वाले कर सकते हैं, धर्म वाले कर सकते हैं, जाति वाले कर सकते हैं, ओल्ड एज यानी पुराने महाकाल मैं बताया था आपको, Mahabharata, world history, modern history, इन सबको यूज कर सकते हैं। मूवी के एग्जाम्पल भी यूज कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ एग्जाम्पल आपको कौन कौन से यूज करने हैं समझ गए होंगे। दोबारा से देख लीजिए एक बार। जो टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हैं दो तरह के रहते हैं, तीन तरह के आपका ये आपका आंसर टूटा रहता है, तो उसमें हम बॉडी के बारे में बात कर रहे हैं अभी। 80-20 जो रूल है उसको याद रखना है। 80% आपको एप्लीकेशन जिसमें आप एग्जाम्पल और डायग्राम यूज करेंगे, 20% थ्योरी जिसमें डेफिनेशन, कोटेशंस एंड स्टेटमेंट, ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे आप। फिफ्थ जो है वो आपका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर के सोल्यूशंस, यही आपके बेस्ट स्टडी कराएंगे आपको। मैं फिर से इसीलिए बोल रहा हूँ, तो आप एक काम करना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशंस ढूंढेंगे क्या, जो मैं आपको बताया था ना बुक, वो मुदित जैन ने लिखा है। मुझे जो मुदित जैन है ना 2018 के IRS officer हैं, उन्होंने जो बुक लिखी है, अमेजोन का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। मैंने बताया था आपको स्टार्टिंग में ही, decode ethics नाम है, इसमें आपको सब चीज़ मिल जाएगी, हर चीज़ मिल जाएगी। आप एक ही रिसोर्सेस रखिए इसके लिए, इतना एनफ रहेगा, उतना काफ़ी रहेगा, जिसमें आपको quotations, thinkers, diagram, CS यानी case study, previous question paper, सबका सोल्यूशन A to Z सब कुछ मिल जाएगा। क्योंकि अब आपको बताता हूँ कि आखिर आपको केस स्टडी को किस तरीके से हैंडल करना है। तो जो आपकी केस स्टडी है उसमें पहले आपका एक्टर ध्यान रखना है, आपको एक्टर क्या है और डिलेमा क्या है, आपको उसको मार्क करना है, है ना। ये आपको इसके केस स्टडी के बारे में बिल्कुल नहीं पता तो डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए, डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताना कि sir detail video for case study. मैं कोशिश करूंगा कि उस वीडियो को एक बेहतरीन तरीके से बनाऊं, या और किसी भी मतलब टीचर वगैरह की आप देख सकते हैं केस स्टडी को इस तरीके से उन्होंने सॉल्व किया है, वरना मैं बता रहा हूँ कुछ पॉइंट्स उसमें बता देता हूँ ताकि आप काम चला सकें। यानी जो उसमें एक्टर होगा जो मुख्य काम करता है उसको आप अंडरलाइन करेंगे और जो उसका डिलेमा है उसको आप इस तरीके से सर्कल करेंगे क्वेश्चन के अंदर, केस स्टडी के अंदर। दूसरी चीज़ जो केस स्टडी है उसमें आपके 3 पॉइंट्स रहते हैं, पहला हेडिंग, दूसरा पॉइंट्स यूज करने हैं, थर्ड आपको थ्योरी यूज करनी है। जो केस स्टडी के ये 3 हिस्से रहते हैं आपके। थर्ड, विजन ias के नोट्स आते हैं, उन नोट्स के अंदर 55 केस स्टडी आते हैं एथिक्स के मटेरियल में। अगर आपके पास ये नोट्स हैं तो आप इन केस स्टडी को यहाँ से आप देख सकते हैं, अदरवाइज आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप परचेस करेंगे। विजन ias का नोट्स तो सबके लिए बेनिफिशियल रहता है, पूरे GS paper 1 2 3 4 के लिए, तो आप उसको परचेस करेंगे तो आपके इसके साथ मिल जाएगी। अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए जो कि एकदम प्रैक्टिकल हो आपके लिए, कमेंट करके बताएं, आपके कमेंट से अंदाज़ा लगा लूँगा मैं कि आपको वो वीडियो बनानी चाहिए मुझे या नहीं। वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर बताना, ताकि जितने ज़्यादा व्यू रहेंगे, जितने ज़्यादा कमेंट लाइक शेयर रहेंगे, उसके हिसाब से अंदाज़ा लगा लूँगा। क्योंकि देखिए इन सारी वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस, मेहनत और टाइम लगता है ना, तो उस चीज़ को आप समझ लीजिए। देखिए इसके साथ ही आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। देखिए UPSC में रैंक को बूस्ट करने के लिए, रैंक को बढ़ाने के लिए ऐसे एथिक्स का पेपर और आंसर राइटिंग, ये जो हैं ये तीनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं। अगर यही आपके तीनों अच्छे हैं तो आपकी रैंक बहुत अच्छी बढ़ेगी। तो इनके ऊपर मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, कोशिश करूँगा फरवरी तक आपको ये कोर्स बना के दे दूँ, क्योंकि इस पर मैं बहुत अच्छा काम करूँगा। आपको ये ज्वाइन करना चाहिए। इसकी फ़ीस मैं ज़्यादा नहीं रख रहा हूँ, केवल इन तीनों कोर्सेज़ की, जिसमें आपको एथिक्स, ऐसे और आंसर राइटिंग सिखाई जाएगी। इसमें बताऊंगा जो मैं इंप्लीमेंट करता हूं, क्योंकि मैं कोशिश करता हूं कि मैं बेस्ट ऑफ बेस्ट तैयारी करूं, वो सारी चीज़ आपको प्रोवाइड करूं। तो वो प्रोवाइड करने में कुछ एक्सपेंसेस आते हैं। यहाँ पे एक्सपेंसेस की स्पेलिंग थोड़ी सी गलत हो गई है, एक्सपेंसेस आते हैं, तो उन एक्सपेंसेस का जितना चार्ज लगता है मैं केवल आपसे उतना ही पे कराना चाहता हूँ, ज़्यादा आपसे पैसा नहीं लूँगा। तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आप उस कोर्स को मस्ट ज्वाइन करें, उसको ज़रूर ज्वाइन करें, ये आपकी रैंक को काफ़ी ज़्यादा बूस्ट करेगा। अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हैं तो मैं ये मानता हूँ कि आप उसको पक्का ज्वाइन करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होंगी। आप वीडियो के लिंक जो हैं, है ना, वो सारे के सारे लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं, तो डिस्क्रिप्शन को पक्का चेक किया करें, उसमें आपको सब चीज़ के लिंक मिल जाएंगे।
के साथ ही इस वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं। जय हिंद।